नमस्कार दोस्तों लोगसपा चुनाफ दोहजार चौवेस के मद्दे नजर विपक्षी गडबंधन इंडिया की चौथी बैठक मंगलवार को दिल्ली में हुई अटकले लगाई जा रही थी कि विपक्ष के प्रधानमंत्री चहरे पर निर्णे लिया जा सकता है बैठक में पश्चिम मंगाल और दिल्ली के सीम की ओर से अलायंस की के पीम केंडिडेट को लेकर मलिकार जुन खड़गे का नाम भी प्रस्तावत किया गया जिस पर कौंग्डे सद्याक्ष ये कहते हुए इंकार कर दिया कि पहले चुनाफ जीतना सरूरी है बीजेपी ने इस घटना करम पर तंस कसते हुए कहा कि वो चुनकर ही नहीं आएंगे पश्चिमंगाल की मुख्यमंतरी और टीमसी प्रमुख ममता बेनार जी और दिल्ली के उनके समकष अर्विन केजरिवाल ने मंगलवार को कॉंग्रेस अध्याक्ष मलिक आजुन खड़गे का नाम इंडिया गडवंधन के प्रधान मंतरी पत के उम्मिद्वार के लिए प् रखा कि वो देश के पहले दलित प्रधान मंतरी हो सकते हैं न्यूज एजन्सी पीटी आई के मुताबिक एंडी एम के नेता वाइको समेत कई नेताओं ने विपक्षी गडवंधन की बैठक के बाद इसकी पुष्टी की और कहा कि कॉंग्रेस अध्याक्ष ने नेताओं से कहा कि पहले जीतना और गडवंधन की ताकत बढ़ाना एहम है जबकि बाकी सब कुछ बाद में तैक किया जा सकता है इसके अलावा बैठक में सीट शेरिंग के फॉर्मुले पर भी बातचीत हुई इसके साथ ही आपको बताते चलें कि केंद्रिये संसदिये कारे मंतरी प्र पर असल कॉंग्रेस अध्यक्ष मली कारजुन खडगे ने कहा था कि पहले चुनाव जीतना है उसके बाद पीम चेहरा तैक किया जाएगा जोशी ने इसी पर कहा कि सवाल ही नहीं है कि वह चुनकर आएंगे बहराल देखना होगा कि विपक्ष की इस बैठक से उन्हें कोई के फायदा पहुंचता है या फिर रही है